So hello guys, welcome back to another episode. So आज आप सबके बीच फिर से हाजिर है आपका बिलव्स एक new episode and new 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 मतलब कि यार न्यू नहीं है यार, मैं हमेशा यार न्यू बोलता हूँ यार, जस्ट चिल यार। सो गाइज आज हम तो न्यू नहीं है एंड यार Clan Capital अपना आ चुका है, तो Clan Capital अटैक्स के बारे में सीखेंगे एंड अटैक्स करेंगे। सो गाइज यार आज हम लोग कुछ यू मतलब यूनिक अटैक करेंगे एंड uh, मेरा तो भाई देखो Clan Capital में मेरा बेस्ट अटैक है जो मैं आज आप सबको शेयर करने वाला हूँ। एंड जैसा कि यार देख सकते हो आप लोग, मैं पहले ये बताओ यार किस किस ने ये परचेज नहीं किया सीनरी और ये mission पूरा नहीं किया जो कि इवेंट, तो यार जाके फटाक से इवेंट वाली करो यार, कंप्लीट करो। अगर नहीं कर पा रहे हो तो मेरा यार पिछला मैंने वीडियो आई बटन पे दे दिया है लिंक, उसको जाके चेकआउट करो। एंड यार तरीका भी बता दिया, सिंपल तरीके से इजीली थ्री स्टार करके आप यार टू स्टार करके जल्दी से जल्दी अपना ट्रॉफी लॉस ना करके भी आप अच्छे से अटैक और mission मतलब इवेंट को कंप्लीट कर सकते हो। सो गाइज यार देख सकते हो हम लोग का Clan Capital, ठीक है। तो Clan Capital का जो अपोजिट पार्टी है मेरे टीममेट यार वाह क्या अमेजिंग किया यार, हंड्रेड हंड्रेड सब भर चुके हैं एंड गजब ऊपर वाला छोड़े। सो देखते हैं इसको पहले सॉर्ट करेंगे, स्काउट करेंगे मतलब देखेंगे। सो यार वाह ओपी, मेरा तो पूरा पूरा अटैक बचेगा यार। एंड जैसा कि यार पूरी की पूरी डिफेंस चकनाचूर हो चुकी है, तो अभी हम लोग को क्या करना है, इस पे बस एक छोटा सा अटैक करना है जिससे करेंगे आऊ आऊ और पूरी की पूरी सिंपल। और भाई क्या ही प्यारा सा सीनरी है यार, ओपी वाली सीनरी है यार, मतलब क्या ही, अगर काश मेरे दुनिया पे घर बस जाता, मेरी प्यारी सी दुनिया बस जाती यार। जस्ट चिल यार गाइस। एंड चलो छोड़ो यार, मैं चलो इसको देखते हैं, आज अटैक करते हैं। जो भी है अपना डिफेंस है अभी उसी तरह एज अ एज अ मैं डिफेंस बनाया हूँ जो बनाया था एंड उससे मैं अटैक कर देता हूँ, ठीक है फटाक से यार। एंड जाइंट छोड़ू नहीं यार, सीज मशीन छोड़ देता हूँ। हाँ सीज मशीन छोड़ दो, तो सीज मशीन छोड़ देता, अपना ये काम करता रहेगा तब तक यार लाइटिंग डाल देंगे उधर, अगर एयर डिफेंस में ज़्यादा जरूरत पड़ेगी तो, तो डाल देते हैं, ठीक है ना, ताकि आसानी से टूट जाए। तो हम लोग बातें करते हैं, ये अपना काम करता रहेगा, हम लोग बातें करते हैं। तो गाइज यार अगर आपको इस तरह की दुनिया मिले तो आप क्या करोगे, पहला चीज़। <laughs> सो यार अमेजिंग करना यार गाइज, अमेजिंग करो, अमेजिंग करना बहुत ही बड़ी बात है यार।
सो गाइज यार अमेजिंग करो एंड uh, मुझे बताओ, ठीक है। उससे पहले गाइज आप सभी से दिल से रिक्वेस्ट है यार, जो लोग चैनल पे न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो एंड बेल आइकन दबाए नहीं तो दबा दो मेरे गाइज, क्योंकि आपका नोटिफिकेशन मतलब मेरा नोटिफिकेशन, यार क्या ही उल्लू वाली बातें कर रहा हूँ, मेरा नोटिफिकेशन आप सबको नहीं मिलेगा तो बाद में आप लोग कहोगे भाई नोटिफिकेशन नहीं आ रहा, तो इससे लिए आप सबको यार बेल आइकन दबा के रखना होगा। एंड यार प्लीज यार सब्सक्राइब वाला बटन भी दबा देना एंड साथ ही साथ जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कर देना यार, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपका भाई मेहनत कर रहा है यार। तो भाई चलो अभी रियल अटैक की तरफ, एंड ये तो अपना हो चुका एंड फाइव अटैक अपने पास बचे हैं, ठीक है। तो उससे पहले थोड़ा सा इंट्रो देख लेते हैं गाइज एंड उसके बाद चलेंगे मेन अटैक पे। तो गाइज हम लोग फाइनली आ चुके हैं और करेंगे हम लोग पहला अटैक। तो पहले हम लोग बेस को स्काउट करते हैं। सो ये बेस है एंड भाई ये हम लोग का न्यू बेस खुला है गाइज एंड इसका भी खुल रहा है गोलम। भाई ये गड्ढी गड्ढा कहाँ से है भाई, इस पे किसने पाद मारा भाई? दो दो जगह गड्ढे पड़े हैं, तो ये जाइंट पाद मारा है क्या यहाँ पे कि दो गड्ढे हो चुके हैं। सो गाइज यार just chill and just fun and so उससे पहले गाइज आप लोग देखते हैं यार कि डिफेंस में यार एक्सबो बहुत ही खतरनाक होता है एंड यार वो मिसाइल वाला भी बहुत खतरनाक होता है। तो इसके लिए आई थिंक यार हम लोग को पहला अटैक क्या करना चाहिए, सीज मशीन नहीं, इसको तो हटा देना चाहिए, इसको पूरा हटा दूंगा। एंड मुझे मीनियंस यूज करना चाहिए, टोटली मीनियंस, सॉरी आर्चर, ठीक है, टोटल आर्चर एंड दो दो वॉल ब्रेकर ले लेता हूँ, ज़्यादा बेस्ट हो जाएगा, ठीक है। एक आर्चर दो वॉल ब्रेकर एंड बाकी भाई बस इसमें आधा तो आधा कंपार्टमेंट ले ही लूँगा आई थिंक मेरे ख्याल से। सो हम लोग पहले राइट लेफ्ट साइड से इसको थोड़ा साफ करेंगे, ठीक है। दो कंपार्टमेंट ले लेगा, मतलब दो डिफेंस, मतलब ये क्या बोलते हैं यार, घर, हुड्स, दो हुड्स ले लेंगी आर्चर। एंड यार भाई लाइटिंग से अपना पूरा का पूरा ये जो मार रहे थे उनको भाई ख़त्म कर दिया। बस एक बच गया यार जो मोटार भाई, वो लगातार ही उसी को डर था, उसी को भाई छोड़ दिया। ये लाइटिंग भी ना इसकी भैंस की गोली मारूं। सो गाइज यार वॉल, अरे वाह वाह वाह, अरे वाह भाई वाह, आर्चर देख रहे हो यार खुफिया रास्ता बना के जा रही हैं। सो गाइज ये प्योर देहाती हैं एंड देहाती लोग जानते हो ना, देहाती गांव के जैसे होते हैं ना, कितना भी बंद या जो है बॉर्डर बना दो वो अपना खुफिया रास्ता बना लेते हैं। सेम यार वैसे आर्चर है एंड यार अपना खुफिया रास्ता जंगल की पथरीली रास्ते से बना के अंदर की ओर चले गए थे, बट कोई फ़ायदा नहीं हुआ, मार दिया भाई। स्केटर शॉट देखो यार क्या ही खतरनाक मार रहा है यार, इतनी छोटी सी जान को इतना बड़ा एरो। ओ भाई ओ भाई इधर से वॉल ब्रेकर तोड़े तो ओ भाई उधर भी ट्रैप रखा हुआ है। ट्रैपिंग बहुत ज़्यादा होती है गाइज एंड बहुत ही खतरनाक शॉट देता है यार स्केटर। सोचो अभी मैक्स नहीं है गाइज एंड मैक्स रहता तो क्या ही मेरा पुंगी बचता, तो इसीलिए मैंने अर्चर किया। अर्चर में फ़ायदा क्या होता है मैं एक चीज़ बता देता हूँ आपको, ठीक है। अर्चर में एक चीज़ें ये होती हैं कि आप जितने भी अर्चर को छोड़ोगे तो कुछ सेकंड के लिए वो हिडन होती है, तो इससे आसानी ये होता है ना, और ज़्यादा से ज़्यादा कंपार्टमेंट उड़ाने का टाइमिंग रखता है एंड उसका बहुत ही अच्छा हेल्थ पावर होता है, मतलब एंड डैमेज करने का, ठीक है ना। तो वो चीज़ें बहुत डैमेज पावर बहुत ज़्यादा होता है एंड देख सकते हो एक ऊँट को आराम से वो सब डिफेंस कर देंगे एंड बाकी सारे सात, अभी सात बार मतलब हम लोग छोड़ सकते हैं आर्चर को। तो अभी हम लोग फिलहाल किधर से छोड़े ये भी ले लेते हैं, ठीक है ना, और अपने ये एयर डिफेंस को भी ले लेंगे ताकि हमारा वो रास्ता खुल जाए ले राइट साइड का, राइट साइड का। भाई यार कसम से यार स्केटर एक शॉट में मार रहा है यार, भैंस की। गड्ढे में से तो जा नहीं सकता हूँ यार, गड्ढे में जाऊंगा फिर छोड़ूंगा तो आर्चर उसी में फंस जाएंगी, ट्रैपिंग है। एंड यार इसको ख़त्म करेंगे एंड दोनों को, दोनों को एक दो ख़त्म कर दे प्लीज़ प्लीज़, नहीं ख़त्म यार यार। चलो यार फाइनली मतलब ये तो ख़त्म हो जाएंगे, ये तो मुझे मालूम है एक शॉट मतलब इससे ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक मेरे ख्याल से डिफेंस मतलब ख़त्म ही है, कुछ खास डिफेंस है नहीं, ठीक है। एक शॉट का मेहमान है वो भी हो जाएगा, एक अर्चर छोड़ दे रहा हूँ वो भी ख़त्म। तो फाइनली ये तो हो गया 50% से एवअप हो चुका है, 55% हमने ला दिया है फर्स्ट अटैक में। सो गाइज यार आप लोग भी इसी तरह सिंपल देखो, सिंपल जब भी स्टार्टिंग करो तो आप अपना अर्चर, अर्चर से स्टार्ट करना, क्योंकि यार अर्चर से स्टार्टिंग से यही होती है कि जो भी ट्रैपिंग वैपिंग होता है या छोटा छोटा हुड्स होता है वो सब तोड़ने में आसानी होती है एंड ज़्यादा पैमाने में आपको टाइमिंग मिलता है, ठीक है, एंड आपको परसेंटेज कलेक्ट करने को मौका मिलता है, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको हटाएंगे एंड इसके बाद हम लोग बनाएंगे मशीन, ठीक है ना, जो कि सीज मशीन, भाई उसको क्या बोलते हैं मुझे नहीं मालूम, आई थिंक यार जो भी है उड़नतू खटोला, ठीक है ना, उड़न खटोला ले जाएंगे। एंड चार पांच ले ले रहे हैं अर्चर एंड दो भाई ऊपर का स्केल्टन, एयर स्केल्टन ले लेते हैं जो उड़ता है यार बैठ के गुब्बारा। भाई नाम देखो यार मुझे नहीं मालूम, आई थिंक मैं जैसे जस्ट चिल यार मैं जोक कर रहा हूँ। एंड यार ले लेता हूँ एंड एयर बलून ले लेता हूँ, ठीक है। बाकी अभी हम लोग छोड़ते हैं, किधर से छोड़े तो भाई इधर लेफ्ट साइड से हम लोग सीज मशीन को छोड़ेंगे, ठीक है ना, मतलब उड़न खटोला को अपने छोड़ेंगे। भाई गया, ये देखो भाई धुआं फेंकते हुए एंड साथ ही साथ उसके साथ बलून स्केल्टन छोड़ेंगे एंड भाई अपना रॉकेट लून छोड़े किधर से देखना चाह रहा हूँ, रॉकेट लून किधर से छोड़ूं? इसको तो लाइट स्पेल से गायब कर लेते हैं। अभी तो कोई एयर डिफेंस को नुकसान पहुंचाने वाला डिफेंस नहीं है, तो उधर से ही छोड़ देता हूँ जिधर से अर्चर छोड़ा हूँ, राइट साइड से, हाँ राइट साइड से ही छोड़ देता हूँ, ठीक है, ज़्यादा बेस्ट होगा एंड जल्दी से तोड़ देगा उसको, ठीक है। बाकी गाइस यार डिफेंस में अभी कुछ नहीं बचा, अभी सारे सारे स्केलेटन जो भी हैं छोटे मोटे वही सब तोड़ देंगे। तो ये था first and second attack. Second attack में तू मतलब पूरी की पूरी मतलब एक कम मतलब क्या बोलते हैं लेवल पार हो चुका हम लोग का। आई थिंक ये बहुत आसानी से तो बहुत आसानी से हम लोग ले लिया गया एंड कंपार्टमेंट को, एंड बहुत ही आसान तरीके से थ्री स्टार कंप्लीट, टू अटैक्स में थ्री स्टार एक लेवल पार एंड सत्रह सौ हम लोग मेडल पा चुके हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हो हमारे पास मेडल बहुत अच्छे हो चुके हैं। एंड भाई अभी हमारे पास थ्री अटैक है, थ्री अटैक में अब लोग दूसरा लेवल हम लोग पार करेंगे एंड थ्री अटैक में क्या हम लोग पूरी की पूरी ये कंपार्टमेंट उड़ा सकते हैं। सो मैक्स आउट है गाइज, बट वॉल छोड़कर बाकी सारे के सारे मैक्स आउट है, ठीक है। एंड uh, हम लोग भाई देखो इस पे सबसे पहला चीज़ हम लोग एयर छोड़ना चाहते हैं, क्योंकि यार देखो इसमें क्या है ना, एयर डिफेंस को मतलब कम है एंड ग्राउंड के लिए ज़्यादा मतलब वो है। एंड चाहते तो हम लोग अर्चर से भी कर सकते हैं, बट यार अर्चर को टाइम बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा, तो उससे पहले हम लोग यही जो डिफेंस बना इसी डिफेंस अटैक करेंगे। क्योंकि यार देखो हम लोग राइट साइड में ये सारे कंपार्टमेंट एक मशीन से लेंगे एंड लेफ्ट साइड का कंपार्टमेंट अर्चर से अगली अटैक में ले लेंगे, तो ये चीज़ें रहेगी, सही रहेगी। चलो एंट्री करते हैं अंदर की ओर, पहले अर्चर से ये सब साइड से ले लेते हैं पूरा का पूरा जो हुड्स है, ठीक है ना। तो एक अर्चर इधर छोड़ देंगे लेफ्ट साइड एंड एक अर्चर राइट साइड, ताकि पूरी आसानी से भाई डिफेंस को साफ कर सके, ठीक है। तो पहले डिफेंस कराओ यार, हुड्स को ख़त्म करें एंड रास्ता बना ले। तो फिर उसके बाद हम लोग सीज मशीन छोड़ेंगे, जैसे ही तो आप पास में जाएंगे उसके बाद सीज मशीन छोड़ेंगे, दूर से नहीं छोड़ेंगे गाइस, पास से छोड़ेंगे। एंड जैसे कि यार देखो यहाँ पे एक्सबो को टेक डाउन करेगा ये अपना सीज मशीन। एंड उसके बाद हम लोग भाई लेफ्ट साइड में अपना बलून छोड़ना चाहिए यार, पहले लाइटिंग छोड़ देते हैं यार, ये सामने जो कंपार्टमेंट है उस पर छोड़ते हैं, ठीक है ना, हाँ जो राइट साइड में था, ठीक है। एंड ये हो चुका, अरे अरे कहाँ जा रहा है यार, भैंस की उधर मरने क्यों जा रहा है यार, गलत सीन हो गया यार। ओ भाई गलत हो गई, गलत हो गई, मुझे लगा यार सच मशीन राइट जाएगा यार, राइट नहीं गया यार, अभी तक पुंगी बज रहा है मेरे ट्रूप्स का। चलो यार जल्दी जल्दी यार किसी तरह इसको बैकअप बना देते हैं। एंड यार इसके पीछे दो लून, ये एयर लून छोड़ देते हैं, जो ट्रैपिंग लून स्केलेटन वाला क्या बोलते हैं उसका नाम ही नहीं मालूम। सो छोड़कर भाई थोड़े से जल्दी जल्दी तोड़ेगा एंड भाई गया यार।
अभी थ्री अटैक में ही जाना पड़ेगा यार, वरना मैं दो अटैक में इसको कंप्लीट करने वाला गाइस। एंड रियली यार बहुत ज़्यादा टू अटैक तो मैक्सिमम सबको लगता है गाइस। एंड यार एयर डिफेंस बचा है, एयर रॉड बलून बचा है एंड एक बचा है अर्चर। तो अर्चर से ये ले लेते हैं कंपार्टमेंट ज़्यादा बढ़िया, मतलब एयर डिफेंस ले लेंगे, ज़्यादा बेस्ट है, एयर के लिए ज़्यादा नुकसानदायक करता है। और बचा क्या है तो क्या उड़ा दूँ, क्या उड़ा दूँ, सोच रहा हूँ यही दोनों उड़ा देता हूँ यार, ठीक है। एंड ये भी चलो साफ हो चुका फाइनली। तब भी हम लोग यार थर्टी नाइन परसेंट लाया गया यार। थोड़ा सा यही चीज़ मैंने बताया ना कि यार थोड़ी मिस्टेक हो जाती है एंड सीन में अगर अर्चर से लेता तो आराम से यार फिफ्टी परसेंट आ जाता, तो ये था। बट कोई नहीं, नेक्स्ट बार ट्राई करते हैं। एंड इस बार अर्चर को लेके जाएंगे, या सोच रहा हूँ अर्चर को नहीं यार, सेम अटैक करेंगे, अर्चर को नहीं। एक्चुअल में क्या ना सेम अटैक करना ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्यों और क्योंकि भाई देखो ए, हम लोग का कंपार्टमेंट जो उड़ाना था वो चीज़ उड़ा ही नहीं, और वो सारे के सारे दूर दूर हैं। आप देखो यार ग्राउंड का जब भी चीज़ें रखो ट्रैप इतना ज़्यादा होगा ना कि दिक्कत करेगा, तो इसलिए आपको जितना ज़्यादा हो सके कि यार ग्राउंड जब पास में रहे तब आप अर्चर का ज़्यादा यूज करना। जैसे कि जो लास्ट वाला लेवल होता है उसमें अर्चर को यूज किया करो, आपको दूसरे राउंड या तीसरे राउंड में आप आराम से बेस्ट जो टाउन हॉल होता है last town hall max out, उसको आप टेक डाउन कर सकोगे तीन राउंड के अंदर। सो गाइज ये था आराम से। एंड फाइनली यार अच्छा खासा वैल्यू निकाल रहा है अपना सीज मशीन। एंड भाई एक वॉल ब्रेकर है, वॉल ब्रेकर छोड़ेंगे। एंड किधर से जाए भाई आ, देखते हैं। एंड वैसे तो वॉल ब्रेकर अभी छोड़ने का मन नहीं है, अभी पहले देख लेते हैं कितना कंपार्टमेंट उड़ा लेता है, ठीक है ना, क्योंकि इसको लास्ट में बचाएंगे। एंड ज़्यादा से ज़्यादा भाई अपने पास यार गलत है यार, सीज बहुत गलत कर रहा है यार, इसको अलग ही डायरेक्शन में क्यों जा रहा है यार। सामने देख रहे हो डिफेंस होते हुए भी, बट वो नहीं गया। एंड I think यार यही गलत चीज़ें हैं। एंड uh, क्या ही बोलूँ यार, बट कोई नहीं, एंड हो जाएगा, थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं क्या सीन है। ओके तो ये चीज़ें हैं। एंड I think जल्दी से जल्दी यार उड़ा दे, उड़ा दे प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, एक शॉट और एक शॉट। ओ भाई डाउन हो गया। एंड यार स्केलेटन ले लेगा। ओ भाई खतरनाक यार, क्या ही मतलब यार, इस ये मिसाइल वाला खतरनाक है यार। एंड एक अर्चर से हम लोग क्या टेक डाउन कर सकते हैं यार, एक अर्चर से चलो यार सीज में से कुछ तो डैमेज पहुंचा देंगे भाई लो, उसमें भी ट्रैप देखा ना गाइज, यही चीज़ मैं बोल रहा हूँ। एंड ट्रैपिंग की बात कर रहा हूँ, ट्रैपिंग बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है। एंड ट्रैपिंग के लिए बहुत ही खतरनाक होता है यार, बहुत ही ज़्यादा। तो हमारा अटैक इसी के साथ साथ सड़ चुका है एंड हम लोग दूसरी अटैक को तरफ जाएंगे। चलो लास्ट अटैक है, लास्ट अटैक पे थ्री स्टार निकालना है गाइज एंड थ्री स्टार इसको लास्ट अटैक में निकाल लेंगे यार, कंफर्म थ्री स्टार निकाल लिया जाएगा। और नहीं निकाल पाया जाएगा यार तो बहुत दुखित घटना होगी। तो यार प्लीज़ यार अगर निकाल लिया तो यार वीडियो को like and share and subscribe जरूर कर दीजिएगा। तो देखते हैं गाइज, हम लोग सोचते हैं, सोच रहे हैं ना कि इसको कैनन को अर्चर से ले लें, ठीक है ना, आर्चर से ले लेते हैं ताकि यार आसानी से ये पहले टेक डाउन जो है अपना सीज मशीन डायरेक्ट ये मिसाइल पे करे एंड आर्चर को भी ले लेते हैं, मिसाइल को भी सॉरी ले लेते हैं आर्चर से ही, आई थिंक आसान रहेगा क्योंकि यार बहुत ही गंदा डैमेज दे रहा है यार, सच बता रहा हूँ मिसाइल बहुत गंदा डैमेज दे रहा है, देख रह सकते हो, ठीक है। एंड ये अपना हो चुका, अभी सीज मशीन छोड़ देंगे। अब नॉर्मली भाई एयर इधर छोड़ दिया एंड अच्छा खासा भाई ओपी वाला सीन है। अब आसानी से थ्री स्टार हो जाएगा गाइज, आप लोग को क्या लगता है होगा कि नहीं होगा? हो जाएगा गाइज। एंड प्लीज़ आप सबसे दिल से रिक्वेस्ट है यार, देख सकते हो आप जैसे ही थ्री स्टार मैंने कर दिया एंड यार प्लीज़ अभी यार जैसे ही थ्री स्टार कंप्लीट होगा वैसे ही यार लाइक करते जाइएगा एंड चैनल को शेयर करते जाइएगा एंड प्लीज़ यार चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा। सो प्लीज़ मेरे भाई एंड यार वीडियो को पूरा देखे उसके लिए thank you so much guys. And बहुत ही अच्छा अगर इंटरटेन हुए इस वीडियो से तो प्लीज़ यार मुझे बताइएगा कि आपको वीडियो में कैसा लगा, क्या अच्छा लगा, सो मुझे एक बार ज़रूर बताइएगा एंड मैं उस चीज़ को और अच्छे से प्रेजेंट करूंगा। जो चीज़ गलत लगे वो भी मुझे बताइएगा, मैं उसको सुधारूंगा। एंड गाइज प्लीज़ आप सबसे दिल से रिक्वेस्ट है यार मेरे प्यारे दोस्त, मैं बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ तो इस मेहनत को यार प्लीज़ यार कुछ नाम दूँ, इसलिए आप सभी से कह रहा हूँ, दिल से रिक्वेस्ट है जो लोग यार चैनल पे आ रहे हो like and share and subscribe my channel. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बिलव्स कहता है जय हिंद, जय भारत एंड जय महाराष्ट्र। जैसा कि मेरा ये है clan capital. So okay bye, thank you so much यार, थैंक्स फॉर कमिंग, आप आए बाहर आए। So love you guys.